तो हमारे साथ बोकारो सदर हस्पिताल के उपाद इक्षक अरविंद कुमार जी हैं, आए उनसे जानते हैं कि सर्दियों में आम तोर पे बुजुर्गों को किनकिन समोसियों का सामना करना पड़ता है और उनके क्या प्रमुक उपचार है? जैसा कि हम लोग जानते हैं कि जब भी ठंड का मौसम आता है तो कुछ जो अमोमन कुछ चीजे जो हैं अपने घर में हमारे जो बड़े बुजुर्ग हैं उन लोगों को अधिक बिशेश कर अधिक देखबाल की आउशकता होती है जैसे वैसे बुजुर्ग जिनको सांस की तक अधिक या वैसे बुजुर्ग हमारे जो की हाई बलड प्रेशर की सिकायत से ग्रशित होते हैं उन लोगों का भी ठंड के मौसम में बलड प्रेशर का बढ़ जाना स्वाभाविक है तीसरे में अगर हम लोग देखें तो हमारे जो बुजुर्ग हैं उम्र के बढ़ते होती है या फिर जो लोग गठियावाद की सिकायत से ग्रशित होते हैं उन लोगों में जोडों का दर्द भी अमूमन ठंड के दिनों में बढ़ जाता है तो इन चीजों को ध्यान में रखते हुए इन तरह के मरीजों के लिए सबसे पहले है कि जो हमारे हाई बलड प्रेश न होता है कारण की हमारे जो भी बुजूर्ग हैं वो लोग मॉर्निंग वाक करना ज्यादा पसंद करते हैं तो ठीक है आज के समय में भी ठंड के दिनों में भी मॉर्निंग वाक करना बुरा नहीं है लेकिन अपने सरीर को पूरे तोर पे ढख के ही बाहर निकलें तो वो उ के लिए ज्यादा फायदे मंद होगा नमबर दू जिन लोगों को सांस की तकलिफ होती है वो लोग मौर्णिंग और एक बार रात में सोने से पहले सुशुम पानी में हलका नमक डालके गारगल करें सुशुम पानी का सेवन करें उन तरह के पदार्थों का जो की प्रोटेन र ज्यादा पड़ती है या रक्त चाप ज्यादा मिलने पे कभी कभी उन बुजुर्गों में सेरेवरल इन्फाक या हैम्रेज होने की समावना रहती है इसलिए अपने चिकित्सक के संपर्क में वह ऐसे लोगों को हमेशा रहना चाहिए ताकि नियमित रूप से दवा का सेव करते हुए वो अपने रक्त चाप को कंट्रोल में रख सके और किस और रक्त चाप बढ़ने से होने वाले जो दुस्प्रभाव हैं उससे बचा जा सके साथी साथ जिन लोगों को गठियावाद की शिकायत है उनके लिए भी यही है कि अपने शरीर को गर्म रखें जिन काई करके थोड़ा तेल को हलका सुश्म गर्म करके उस से मालिस करें ताकि हमारे जो भी बड़े वुजूर्ग है वो जिन चीजों के बिसे में हम लोगों ने चर्चा करी या वो रक्त चाप से संबंदित हो या उनके स्वसन क्रिया से संबंदित हो या उनके जोडों के दर और सर आम तोर पर जो बुजुर्ग है वो किस तरह के खानपान का अधिक सेवन करें देखिए हम लोग अगर आम तोर पर देखें तो हमारे जो भी बुजुर्ग हैं जिनरली वो एकुम्र के पड़ाओं पे आते आते वो वेजिटेरियन हो जातने हैं तो ऐसी सिती में मैं यह ही कहूंगा कि जो प्रोटीन रिच सबस्टांस हैं उनका सेवन हमारे बुजुर्ग ज्यादा से ज्यादा करें